Hello friends, welcome to my YouTube channel. Assam Rifles technical tradesman 2024 का New Bharti कब आएगा, यह सवाल आप लोग के द्वारा बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा था। तो आज के इस वीडियो में आप लोग को हम इसी सवाल का जवाब देने वाले हैं कि Assam rifles technical tradesman 2024 का New Bharti कब आएगा, चाहे वो क्लर्क का हो, टेक्निकल का हो या फिर ट्रेड्समैन का हो। क्योंकि पिछली बार क्लर्क और ट्रेड्समैन की भर्ती नहीं आई थी, जिस कारण से आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे। तो अब इसका New Bharti कब आएगा, इसके बारे में आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताने वाले हैं। जैसा कि आप लोग को मालूम है, जिनको नहीं मालूम है वो जान लीजिए कि Assam rifles का 161 पोस्ट के लिए 2023 में वैकेंसी आया था, जिसका अभी मेडिकल कंप्लीट हो चुका है। मेडिकल कंप्लीट हो चुका है, लेकिन 161 पोस्ट का जितने भी कैंडिडेट मेडिकल दिए थे उनका अभी जो है री मेडिकल चल रहा है। री मेडिकल कब तक चलेगा? री मेडिकल फरवरी के फर्स्ट, फर्स्ट वीक तक आपका चलने वाला है। उसके बाद इसका मेरिट लिस्ट निकाला जाएगा और इनका 161 पोस्ट वालों का ज्वाइनिंग कराया जाएगा। यानी कि फरवरी में इनका मेरिट लिस्ट जारी होने के बाद ही New Bharti आएगा। अब आप लोग तो सोच रहे होंगे कि जो पिछली बार भर्ती आई थी Assam rifles Technical और Tradesman की, आप लोग को मालूम ही होगा कि 616 पोस्टों के लिए वैकेंसी आई थी Assam rifles Technical और Tradesman में, जो कि आपके फरवरी महीने में ही निकाला गया था। फरवरी में ही, फरवरी 2023 में इसका नोटिफिकेशन आ चुका था 616 का। तो आप लोग इसी के शेड्यूल के अनुसार सोच रहे होंगे कि अब तो फरवरी हो चुका है, क्योंकि पिछली बार फरवरी में ही भर्ती आ गया था और इस बार जो है फरवरी आने वाला है, तो क्या फरवरी में ही भर्ती आ जाएगा? तो देखिए, ऐसा अभी तक तो लगता नहीं कि आपका फरवरी, फरवरी में आपका वैकेंसी आ जाएगा Assam rifles का, क्योंकि अभी 161 पोस्ट का भर्ती चल रहा है। ये भर्ती कंप्लीट होने के बाद ही आपके नेक्स्ट भर्ती निकाले जाएंगे, ठीक। तो ये भर्ती आपका 161 पोस्ट का कंप्लीट होने के बाद ही निकाला जाएगा। इसके ऐसा नहीं कि पिछला शेड्यूल के अनुसार ही आपके फरवरी में निकाल दिए जाएंगे, क्योंकि आप लोग को बता दें कि 2022 में भी एक भर्ती आई थी Assam rifles की 1380 पोस्ट के लिए, लेकिन उस टाइम जो 1380 पोस्ट का जो वैकेंसी आया था Assam rifles में 2022 में, वो आपके फरवरी में नहीं बल्कि जून में आए थे, क्योंकि 2021 में भी एक भर्ती आया था और वो भर्ती कोरोना के कारण थोड़ा सा आगे पोस्टपोन हो गया था और वो थोड़ा लेट से कंप्लीट हो गया था, जिस कारण से 2022 में जो 1380 पोस्ट की जो वैकेंसी आई थी Assam rifles की, वो जून महीने में आई थी और वो कंप्लीट हुई थी आपकी दिसंबर, दिसंबर लास्ट तक कंप्लीट हुई थी। तो उसके बाद 616 पोस्ट आया था फरवरी में। तो इसी कारण से अभी आपका 161 पोस्ट का भर्ती चल रहा है, ये आपका कंप्लीट हो जाएगा फरवरी में। उसके बाद आपके मार्च महीने में Assam rifles की New Bharti का New Bharti का आपका नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। कब? मार्च महीने में जारी किया जा सकता है। अब पदों की संख्या की बात करें कि इसमें जो है कितने पदों की संख्या होगी, पोस्ट नंबर ऑफ वैकेंसी कितना होगा। देखिए, नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो नंबर ऑफ वैकेंसी का अभी कुछ पता नहीं है और किसी को नंबर ऑफ वैकेंसी के बारे में कुछ पता होता नहीं है कि कितना वैकेंसी आने वाला है। ठीक, जैसे कि आप लोग पिछले दो तीन दो भर्ती में देख भी लिए हैं कि कितना कितना भर्ती आया था, तो हो सकता है कि इस बार कुछ आपके वैकेंसी ज़्यादा आने की चांसेस हैं, लेकिन कंफर्म हम नहीं बता सकते हैं कि हाँ इतना वैकेंसी आ रहा है। लेकिन कुछ लोग हैं जो कि यूट्यूब पर एकदम एकदम साफ साफ लिख देते हैं कि बारह सौ अड़तीस इतना पोस्ट का वैकेंसी जो है आपका आ रहा है Assam rifles में। देखिए, किसी को पता नहीं होता है कि कितनी पदों के लिए नंबर ऑफ वैकेंसी कितना होगा Assam rifles में, ये चीज़ किसी को पता नहीं होता। लेकिन वो लोग पता नहीं किस तरह से वीडियो बना देते हैं, कहाँ से उनको जानकारी मिल जाती है पता नहीं। लेकिन हम तो बोलते हैं कि आपके जो Assam rifles में पदों की संख्या है इसके बारे में हमें जो है अभी कुछ मालूम नहीं है और ये किसी को भी मालूम नहीं होता है कि कितनी पदों की भर्तियाँ निकाली जाएगी। लेकिन पिछला जो आपके छः सौ सोलह का जो हुआ था उस टाइम आपका वैकेंसी को बढ़ाया गया था, बारह सौ के करीब वैकेंसी को किया गया था, लेकिन वैकेंसी को बढ़ाकर बारह सौ किया गया था और छः और छः सौ सोलह शुरू में आया था, लेकिन छः सौ पच्चीस का ही आप लोग को मालूम है कि फाइनल सिलेक्शन हुआ था, जिसमें समझिए कि आधा सीट खाली रह गई। तो हो सके जो आपकी खाली सीट है उसी को आगे आपके भर्ती को निकाला जाएगा। लेकिन हो सकता है, हमें ज़्यादा तक लगता है कि इस बार जो है अच्छी खासी आपकी नंबर ऑफ वैकेंसी आने वाले है, क्योंकि जो आपका दो बार से देख रहे हैं कि कम कम वैकेंसी आ रही है, तो इस कारण से हो सकता है कि ज़्यादा वैकेंसी आ सकती है। बाकी आप लोग जो है अपनी तैयारी करते रहिए। आपकी जब भी आपकी Assam rifles Technical और Tradesman की भर्ती का नोटिफिकेशन आएगा तो आप लोग को हम बता ही देंगे। इसके लिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही कुछ आता है तो आप लोग को हम बता देंगे, क्योंकि इसमें आप लोग को मालूम ही है कि सबसे इम्पोर्टेंट आपका ट्रेड टेस्ट है और रिटन एग्जामिनेशन है। इसलिए आप लोग जो है अभी से ही इसका तैयारी करते रहिए। ऐसा नहीं कि बाद में आपको पछताना पड़ जाए, क्योंकि इसमें आपको टाइम बहुत कम मिलता है और ये भर्ती बहुत जल्दी जो है कंप्लीट भी होती है। बाकी आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप लोग हमें टेलीग्राम में मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और कमेंट करके भी आप लोग कोई भी डाउट हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। तो जब भी भर्ती आएगा उस आप लोग को हम बता देंगे, बस आप लोग जो है तैयारी करते रहिए। और बाकी आप लोग किसी भी फेक जानकारी पर ध्यान मत दीजिए कि हाँ इतने पदों के लिए आ रही है ऐसे वैसे, इन सभी बातों पर ध्यान मत दीजिए। जो भी जब भी भर्ती आता है आप लोग को हम इन्फॉर्म कर देंगे। और आप लोग को बता ही दिए कि आपका एक सौ इकसठ पोस्ट का ख़त्म होता है तो आपके मार्च महीने में New Bharti का नोटिफिकेशन आपके जारी कर दिए जाएंगे। ठीक, तो जो आपका डाउट चल रहा था माइंड में भर्ती को लेकर, न्यू न्यू भर्ती को लेकर, सारा डाउट क्लियर हो गया है। और क्लर्क का हो, टेक्निकल का हो, Tradesman का, सारी भर्तियां आपकी नेक्स्ट जो आने वाली है। ठीक, चलिए आप लोग से मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।